हेलो फ्रेंड्स, welcome back. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ जो भी रिसेंटली क्लास 11th का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया, तो बहुत सारे स्टूडेंट अपने बोर्ड ऑफिस, अपनी डिवीज़न में बोर्ड ऑफिस के बाद प्रोटेस्ट कर रहे हैं रिज़ल्ट को लेके। उनको लग रहा है कि रिज़ल्ट में कुछ ना कुछ जो चेंजेस हैं वो आनी चाहिए। अगर रिज़ल्ट स्टूडेंट के फेवर में नहीं आया तो स्टूडेंटों का हक बनता है कि वो इस फेवर में रिज़ल्ट को मतलब चेक कराएं दोबारा से कि उनको लगता था कि वो पास हैं। कुछ कैंडिडेट का मानना है कि उनके टेंथ में 90% मार्क्स थे और उन्हें 11th में जो फेल कर दिया गया। इस तरीके के कुछ जो बयान हैं कैंडिडेट्स के सामने आ रहे हैं। तो प्रोटेस्ट कंटिन्यू स्टूडेंट का चल रहा है और इसके लिए कमेटी भी जो फ्रेम कर दी गई है मार्कशीट को वेरीफाई करने के लिए क्लास 11th के लिए। अब क्लास 11th के जो फेलियर कैंडिडेट हैं उनका क्या होगा, क्या वो पास होंगे, जहाँ जो पास हुए हैं उनका रिजल्ट क्या दोबारा से अपडेट किया जाएगा, पूरा इस वीडियो में अंतिम तक बताते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो में। चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Jobs update, educational update, exam update सारे टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। तो let's start this video. सबसे पहले फ्रेंड्स बात करें न्यूज़ कटिंग से, आप भी देख सकते हो आज का न्यूज़पेपर डेली एक्सेलसियर से आप खुद अपडेट ले सकते हो। Committee frame to verify marksheet of class 11, यानी कि कमेटी एक फ्रेम करी जाएगी, वेरीफाई करेंगे क्लास 11 की मार्कशीट को। जो ड्यूटी कमिश्नर रियासी हैं उन्होंने आज जो कमेटी है वो वेरीफाई कमेटी एक बना दी गई जो वेरीफाई करेगी जो इरेगुलरिटीज़, यानी कि जो कैंडिडेट्स को डाउट लग रहा है उसको वेरीफाई करेगी क्लास 11th की जो भी मार्कशीट्स होंगी रियासी डिस्ट्रिक्ट में। और ये आर्डर जो है वो कमेटी ने जो भी अपने additional district development commissioner Reasi, chief educational officer Reasi, zonal education officer Reasi, उनको देखते हुए उनकी निगरानी में ही इसे रखा गया है। The committee shall hear all the concern stakeholder and submit it report finding to the DC within 7 day positively the order mention. क्या बात करी जा रही है, जो भी इसकी रिपोर्ट रहेगी वो 7 दिन के अंदर अंदर डीसी को इसकी मेंशन करनी पड़ेगी कि क्या जो चेंजेस हैं रिजल्ट में, जो भी मार्कशीट की वो वेरिफिकेशन करेंगे क्लास 11th के रिजल्ट को लेके। जो भी कैंडिडेट जहाँ पे कंटिन्यू प्रोटेस्ट कर रहे हैं बोर्ड ऑफिस के बाहर की रिजल्ट उनका इस तरीके से आया है। और अपडेट की बात करें जहाँ पे देख सकते हो 11वीं में जो भी फेल विद्यार्थी हैं उन्होंने काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट किया, रोष रैली निकाली, सड़क जाम कर नारेबाज लगाए, रामनगर बाज़ार बंद कर दिया। उसके बाद नाशुक छात्रों ने भी बोर्ड कार्यालयों में जताया रोष। इस तरीके से उधमपुर में भी बोर्ड ऑफिस में 11वीं में जो अनुत्तीर्ण बच्चे हुए उन्होंने भी बोर्ड में जाके काफ़ी ज़्यादा वो किया और इससे स्थानीय युवाओं के साथ झड़प होने से 5 जो छात्र घायल भी हो गए रियासी में। तो इस तरीके से काफ़ी ज़्यादा जो स्टूडेंट हैं उनका जो रोष बना हुआ है ताकि उनको फेल है जो वो क्यों करा गया और टेंथ में इस तरीके से मार्क्स थे उनके जिसके बेस पे उन्होंने क्लास 11th के एग्जामिनेशन में पूरा लिखा भी था और कुछ कैंडिडेट का मानना है कि क्लास उनके हुए नहीं, सिर्फ ऑनलाइन क्लासेस हुए और पेपर ऑफलाइन लिए गए, जिसकी वजह से हम कुछ पढ़ नहीं पाए, इस तरीके से भी कुछ बोला जा रहा है। तो अब जो भी डिसीज़न होगा वो विद इन कमेटी डिसाइड करेगी रियासी डिस्ट्रिक्ट में, और बाकी जो भी Jkbose डिसाइड करेगा कि क्या इसका रहेगा, या कोई एक नोटिस की फॉर्म में या रिजल्ट दोबारा तो नहीं अपडेट करेंगे, लेकिन इन्हें हो सके कि थोड़ा इन्हें रिलैक्सेशन दे दिया जाए जब एग्जामिनेशन के समय। बट अब जो भी डिसीज़न रहेगा jkbose का, हम भी अपील करेंगे कि कैंडिडेट्स के फेवर में सारा डिसीज़न होना चाहिए। तो जो भी jkbose decision लेगा आपको नेक्स्ट में अपडेट कर दिया जाएगा। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही।